हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Survey of Regional Kingdoms के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं Hyderabad की। Hyderabad के आसफ जाघर के संस्थापक किलिच खान थे, जिन्हें निजाम उल मुल्क के नाम से जाना जाता था। यह जुल्फिकार खान थे जिन्होंने पहली बार दक्कन में एक स्वतंत्र राज्य के विचार की कल्पना की थी, लेकिन 1713 में उनकी मृत्यु के बाद यह सपना अधूरा रह गया। मुबारिज खान को दक्कन के पूर्ण वायसराय के रूप में नियुक्त करने वाले मुगल सम्राट से घृणा करते हुए किलिच खान ने मुबारिज खान से लड़ने का फैसला किया। उसने शकरखेड़ा की लड़ाई में मुबारिज खान को हराया और बाद में मार डाला। उसने अब दक्कन पर अधिकार कर लिया। 1725 में वह वायसराय बन गया और खुद को आसफ जाह की उपाधि से सम्मानित किया। अब बात करते हैं Awadh की। Awadh की स्वतंत्रता रियासत के संस्थापक सादत खान थे, जिन्हें बुरहान उल मुल्क के नाम से जाना जाता था। सादत खान शिया थे। वह सैयद भाइयों के खिलाफ एक साजिश में शामिल हो गया था, जिसके परिणाम स्वरूप उसे एक बढ़ा हुआ मनसब दिया गया था। बाद में उसे अदालत से बाहर निकाल दिया गया। उसे एक नया स्वतंत्र राज्य खोजने के लिए प्रेरित किया गया। सादत खान ने नादिर शाह के दबाव के कारण आत्महत्या कर ली, जो उससे भारी लूट की मांग कर रहा था। वह सफदरजंग द्वारा Awadh के नवाब के रूप में सफल हुआ था। Bengal मुर्शिद कुली खान स्वतंत्र राज्य के संस्थापक थे। Bengal के वह सक्षम शासक थे और उन्होंने Bengal को एक समृद्ध राज्य बनाया। 1727 में उनके पुत्र शुजाउद्दीन उनका उत्तराधिकारी बने। उनके उत्तराधिकारी सरफराज खान को 1740 में घेरिया में बिहार के डिप्टी गवर्नर अलीवर्दी खान ने मार डाला, जिन्होंने सत्ता संभाली और वार्षिक श्रद्धांजलि देकर खुद को मुगल सम्राट से स्वतंत्र कर लिया। अब बात करते हैं राजपूतों की। 18वीं शताब्दी में राजपूतों ने अपनी स्वतंत्रता को पुनः स्थापित करने का प्रयास किया। इसने मुगल शासक बहादुर शाह प्रथम को अजीत सिंह के खिलाफ मार्च करने के लिए मजबूर किया, जिन्होंने जय सिंह द्वितीय और दुर्गादास राठौर के साथ गठबंधन किया था। लेकिन गठबंधन टूट गया और स्थिति मुगलों के लिए बच गई। एक समय में राजपूतों ने दिल्ली के दक्षिण से लेकर पश्चिमी तट तक फैले पूरे क्षेत्रों को नियंत्रित किया। Mysore 18वीं शताब्दी में अपनी उपस्थिति दर्ज कराने के लिए एक अन्य महत्वपूर्ण राज्य Mysore का था। पूर्वी और पश्चिमी घाट के जंक्शन पर स्थित इस क्षेत्र पर वोडियार का शासन था। इस क्षेत्र में रुचि रखने वाली विभिन्न शक्तियों ने इस क्षेत्र को युद्ध क्षेत्र में बदल दिया। अंत में Mysore राज्य को हैदर अली के शासन में लाया गया, जिसने राज्य पर शासन किया, लेकिन बिना किसी परेशानी के नहीं। वह अंग्रेजों के साथ लगातार युद्ध में शामिल था और ऐसा ही उसका बेटा टीपू सुल्तान भी था। अब बात करते हैं Kerala की। मार्तंडा वर्मा ने अपनी राजधानी के रूप में त्रावणकोर के साथ Kerala के स्वतंत्र राज्य की स्थापना की। उसने अपने राज्य की सीमाओं का विस्तार कन्याकुमारी से कोची तक किया। उसने अपनी सेना को पश्चिमी मॉडल के अनुसार संगठित करने का प्रयास किया और अपने राज्य के विकास के लिए विभिन्न उपायों को अपनाया। अब बात करते हैं The Jats की। दिल्ली, मथुरा और आगरा के आसपास रहने वाले कृषक जाटों ने औरंगजेब की दामनकारी नीतियों के खिलाफ विद्रोह किया। कुछ शुरुआती झटकों के बाद चुरमन और बदन सिंह भरतपुर के जाट राज्य की स्थापना करने में सफल रहे।
लेकिन सूरजमल के नेतृत्व में ही जाट सत्ता अपने चरम पर पहुंच गई थी। उन्होंने न केवल प्रशासन की एक कुशल प्रणाली प्रदान की, बल्कि राज्य के क्षेत्र का विस्तार किया। उनके राज्य में पूर्व में गंगा से लेकर दक्षिण में चंबल तक के क्षेत्र शामिल थे और इसमें आगरा, मथुरा, मेरठ और अलीगढ़ के सूबे शामिल थे। हालांकि सत्रह में सूरजमल की मृत्यु के बाद जाट राज्य में गिरावट आई। इसके बाद राज्य छोटे छोटे जमींदारों द्वारा नियंत्रित छोटे क्षेत्रों में विभाजित हो गए, जो मुख्य रूप से लूट से रहते थे। अब बात करते हैं The Sikhs की। गुरु गोबिंद सिंह ने अपने धर्म और स्वतंत्रता की रक्षा के लिए सिखों को एक उग्रवादी संप्रदाय में बदल दिया। बंदा बहादुर, जिन्होंने बाद में 1708 में सिखों का नेतृत्व ग्रहण किया, जो कि हार गए और मारे गए। नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली के आक्रमणों के मद्देनजर सिखों ने एक बार फिर अपने अधिकार का दावा किया। इस स्तर पर उन्होंने खुद को बारह मिसलों या संघों में संगठित किया, जो राज्य के विभिन्न हिस्सों पर नियंत्रण रखते थे। पंजाब की स्थापना और मजबूत राज्य का श्रेय रणजीत सिंह को जाता है। वह सुकरचकिया मिस्ल के नेता महान सिंह के पुत्र थे। रणजीत सिंह ने सतलुज से झेलम तक फैले क्षेत्र को अपने नियंत्रण में ले लिया। उन्होंने 1799 में लाहौर और 1802 में अमृतसर पर विजय प्राप्त की। अंग्रेजों के साथ अमृतसर की संधि के द्वारा रणजीत सिंह ने सीआईएस सतलुज क्षेत्रों पर अंग्रेजों के अधिकार को स्वीकार किया। रणजीत सिंह एक कुशल प्रशासक साबित हुए। उसने यूरोपीय की सहायता से अपनी सेना का अत्यधिक आधुनिकीकरण किया, लेकिन उनके शासन के अंत में अंग्रेजों ने उन्हें 1838 में शब शुजा और अंग्रेजी कंपनी के साथ त्रिपक्षीय संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए मजबूर किया, जिससे वह शाह सूजा को काबुल के सिंहासन पर बैठाने की दृष्टि से पंजाब के माध्यम से ब्रिटिश सैनिकों को मार्ग प्रदान करने के लिए सहमत हुए। अठारह में रणजीत सिंह की मृत्यु हो गई। उनके उत्तराधिकारी राज्य को बरकरार नहीं रख सके और जल्दी अंग्रेजों ने इस पर नियंत्रण कर लिया। शायद सबसे दुर्जय प्रांत मराठों का था। पेशवाओं के सक्षम नेतृत्व में मराठों ने मालवा और गुजरात के मुगल सत्ता को उखाड़ फेंका और अपने शासन स्थापित किया। एक समय में उन्होंने मुगल साम्राज्य के मुख्य उत्तराधिकारी होने का दावा किया था, लेकिन पानीपत की तीसरी लड़ाई में अहमद शाह अब्दाली ने उनके अधिकार को चुनौती दी। मराठों ने हार से जल्दी ही उबर लिया और भारत में राजनीतिक वर्चस्व के संघर्ष में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को सबसे कठिन चुनौती पेश की। अब बात करते हैं रोहिलाखंड और फारुखाबाद की। रोहिलाखंड के राज्य और बंगाश पठानों का राज्य भारत में अफगानों के प्रवास का परिणाम था। अफगानिस्तान में राजनीतिक और आर्थिक उथल पुथल के कारण 18वीं शताब्दी के मध्य में भारत में अफगानों का बड़े पैमाने पर अप्रवासन हुआ। अली महमूद खान ने नादिर शाह के आक्रमण के बाद उत्तर भारत में सत्ता के पतन का फायदा उठाया। एक छोटे से राज्य रोहिलाखंड की स्थापना की। यह उत्तर में कुमाऊं और दक्षिण में गंगा के बीच हिमालय की तलहटी का क्षेत्र था। रोहिला रोहिलाखंड के निवासियों के रूप में जाने जाते थे। क्षेत्र की अन्य शक्तियों, जाटों और अवधों शासकों के बाद क्षेत्र की अन्य शक्तियों, जाटों और Awadh शासकों और बाद में मराठा और अंग्रेजों के हाथों भारी नुकसान उठाना पड़ा। मोहम्मद खान बंगश एक अफगान ने फारुखाबाद के आसपास के क्षेत्र में फारूक सियार और मोहम्मद शाह के शासनकाल के दौरान दिल्ली के पूर्व में एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना की। तो यह था एक important topic survey of regional kingdoms के। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।